आपके और आपके सक्सेस के बीच का जो कनेक्शन होता है वो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के ऊपर डिपेंडेंट होता है, राइट? ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ही है जो डिटरमाइन करेगा कि हमें हमारा गोल मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, राइट? तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट फैक्टर जो प्ले करता है इसमें वो है कि आप अपने गोल के प्रति स्पेसिफिक हो या नहीं हो, आपको अपना गोल क्लियर आपको पता है या नहीं है, राइट? आप क्या आपका स्पेसिफिक गोल है या फिर आप कंफ्यूज्ड हो, राइट? अगर आप कंफ्यूज्ड हो तो आपको गोल का एंजॉय आप नहीं कर पाओगे, आप अचीव नहीं कर पाओगे गोल को। अगर आप स्पेसिफिक हो, जब आपको पता है कि आपको अचीव क्या करना है तभी तो आप उसे अचीव कर पाओगे, राइट? हमें गोल तब नहीं मिलता, हम गोल को अचीव तब नहीं कर पाते जब हमें सिर्फ गोल दिखाई देता है। हम गोल्स को अचीव तभी करते हैं जब हमें गोल्स के अलावा और कुछ भी दिखाई नहीं देता है। बहुत इंपॉर्टेंट, I repeat कि जब हमें गोल दिखाई देता है तब हम गोल को अचीव नहीं कर पाते। हम गोल्स को अचीव तभी करते हैं जब हमें गोल्स के अलावा और कुछ भी दिखाई नहीं देता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हमें अपने गोल्स के प्रति स्पेसिफिक होना है, कंफ्यूज नहीं होना है कि हमें ये चाहिए कि नहीं चाहिए। फुल्ली कॉन्फिडेंटली हमें एकदम कॉन्फिडेंट के साथ बोलना है yes I want it and I am gonna achieve it, right? तो ये हो गया फर्स्ट पॉइंट। तो जो दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वो होता है आपका कंसिस्टेंसी, यानी कि आप कितने कंसिस्टेंट हो अपने गोल को लेके, आप हर दिन क्या कर रहे हो अपने गोल के करीब पहुंचने के लिए। Consistency very very important. Unnecessary एक दिन का भी ब्रेक आपको तीन चार दिन पीछे लेके चला जाएगा अपने गोल को अचीव करने से, राइट? तो इसीलिए स्पेसिफिकली एकदम प्लान के साथ आपको एक भी अननेसेसरी ब्रेक नहीं लगाना है, कंसिस्टेंसी मेंटेन करना है। कंसिस्टेंसी होगा तभी रिजल्ट नजर आएगा। जो थर्ड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वो है डेडिकेशन, राइट? डेडिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जो काम कर रहे हो, जो आपका गोल है, क्या आप उसके प्रति डेडिकेटेड हो? आपको एंजॉय हो रहा है कि नहीं आप उस काम को करते हुए, वो भी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इंजॉय नहीं कर रहे हो उस काम को तो फिर कोई फायदा नहीं है, उसमें सक्सेस नहीं मिलता है। जब उस चीज को करते हुए आपको इंजॉय फील हो, अगर आपको पढ़ाई करते हुए इंजॉय फील हो, तब आप डेफिनेटली अपने स्टडी रिलेटेड अगर कोई भी एग्जाम क्रैक करना चाहते हो तो आप कर लोगे। अगर पढ़ने में ही मजा नहीं आएगा तो किस तरह से एग्जाम क्रैक होगा, राइट? तो इसलिए डेडिकेटेड, मन लगा के किसी भी काम को करने का जो हुनर होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, राइट? ये सक्सेस के करीब लेके जाता है हमें।
बहुत इंपॉर्टेंट है ये डेडिकेशन। हमें मन लगा के लगन के साथ, अपने फुल एफर्ट के साथ, फुल्ली कंसिस्टेंसी, डेडिकेशन के साथ हमें किसी एक काम को करना होता है, तभी हम सक्सेस के करीब पहुंच पाते हैं, राइट। तो ये हो गया थर्ड। एंड फोर्थ जो है that is hard work. Hard work, yes, hard work चाहिए। Hard work is the easiest way, सबसे इजीएस्ट वे होता है किसी भी गोल को अचीव करने का। हार्ड वर्क तो चाहिए ही चाहिए। हार्ड वर्क, बहुत से नए लोग बहुत से बोलते हैं कि स्मार्ट वर्क करो। स्मार्ट वर्क दूसरा फैक्ट हो गया। स्मार्ट वर्क क्या है, राइट? अगर आपके एग्जाम में जनरल नॉलेज, फॉर एग्जांपल बोल रहा हूं मैं, कि अगर आपके एग्जाम में जनरल नॉलेज का क्वेश्चन ही नहीं आता, जीके का कोई क्वेश्चन ही नहीं आता, और आप प्रिपरेशन में सिर्फ जीके ही पढ़े जा रहे हो, तो वहां पे जीके इंपॉर्टेंट नहीं है। ये आपको जानना ही आपका स्मार्ट वर्क का पार्ट है। बट जो आपके सिलेबस में है उसको कॉम्प्रोमाइज करके, उसको मिनिमाइज करके पढ़ना, वो स्मार्ट वर्क नहीं है, राइट। वो हार्ड वर्क के साथ आप कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो। हार्ड वर्क बहुत इंपॉर्टेंट है। हार्ड वर्क का इसका कोई सब्सटीट्यूट नहीं होता है। Hard work is hard work. बहुत से लोग कहते हैं कि रिक्शा वाला जो है, जो रिक्शा पुलर होते हैं, वो लोग बहुत हार्ड वर्क करते हैं, तो वो लोग सक्सेस क्यों? सभी सक्सेस है, वो लोग भी अपने फील्ड में सक्सेस है, राइट। आप ऐसे कंपेयर क्यों करते हो, उधर का कंपेयर इधर क्यों लेते हो? जो स्टूडेंट हार्ड वर्क करेगा, पढ़ाई कभी वेस्ट नहीं जाता। आप जो पढ़ रहे हो आज नहीं तो कल किसी न किसी जगह पे उसका यूटिलाइजेशन होना ही है। नॉलेज कभी वेस्ट नहीं जाएगा। तो जो लोग मेहनत करते हैं, लेबर क्लास मेहनत करते हैं, जो हार्डवर्क करते हैं, वो अपने लाइफ में उनके स्टेटस के अकॉर्डिंग वे लोग सक्सेस है, राइट। तो आप अगर स्टूडेंट हो, अगर आपको एग्जाम क्रैक करना है तो आपको पढ़ना पड़ेगा। इसमें हार्ड वर्क का आप 10 घंटे का पढ़ाई आप 2 घंटे में स्मार्ट वर्क से कर लोगे तो क्या वो नॉलेज फुल मिल पाएगा? नहीं मिलेगा। नॉलेज के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, स्टडी करना पड़ेगा। मेहनत है बट आप सकोगे, आराम से सकोगे। हार्ड वर्क धीरे धीरे करोगे तो ये सबकॉन्शियसली आप क्या उसके अकॉर्डिंग यूज टू हो जाते हो, फिर वो पता नहीं चलता। तो इसीलिए हार्ड वर्क करना चाहिए। जितना आप पढ़ोगे, जितने डेप्थ का अंडरस्टैंडिंग होगा, उतना ही फ्लुएंसी आपका राइटिंग होगा, आप बोलोगे, आपका नॉलेज होगा, राइट। तो ये हार्ड वर्क बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपको सक्सेस के करीब ले जाने के लिए। जो नंबर 5 पॉइंट है that is बहुत इंपॉर्टेंट, राइट, वो है विजुअलाइजेशन।
विजुअलाइजेशन, आप जो काम कर रहे हो, राइट, फॉर एग्जांपल आप जुडिशरी का प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप विजुअलाइज करो कि आपको सिलेक्शन मिल गया, आप ट्रेनिंग में हो, आप कोर्ट में बैठे हो ऐसे मैजिस्ट्रेट या फिर मुंसिफ या फिर जज आप बैठे हो, एंड ये सब विजुअलाइज करना पड़ेगा। ये सब आप विजुअलाइज करते हो ना तो माइंड में एक पॉजिटिव, पॉजिटिव वाइब्स क्रिएट होता है जो कि आपको आपके गोल के तरफ पुश करता है, राइट। आप अपने गोल से भटकोगे नहीं, वो इंपॉर्टेंट होता है। विजुअलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप जो भी कर रहे हो, आपको अगर फिजिकल फिटनेस के ऊपर अगर बात करें, अगर आप चाहते हो कि आपका फिजिकल फिटनेस बहुत ही स्ट्रांग, बहुत ही मस्कुलर, बहुत ही अच्छा हो देखने में, तो आपको उस लेवल का विजुअलाइज करना होगा कि हाँ आपका फिजिकल जो ग्रोथ है हो रहा है, आपको अच्छा लग रहा है, राइट। उस चीज़ को आपको विजुअलाइज करना, आपका गोल आप जिसे पाना चाहते हो उस गोल के बारे में आप सोचो कि आपको मिल गया, राइट। वो फील पहले अंदर जनरेट करो, वो इंपॉर्टेंट होता है, वो विजुअलाइजेशन होता है। जब आप अपने गोल के बारे में दिन रात सोचने लगते हो ना, तभी पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट होता है जो आपको पुश करता है कि आप और हार्डवर्क करो और मेहनत करो एंड आप अपने गोल को अचीव करो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। I hope आपको अच्छा लगा होगा।